बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ chicken Manchurian और egg fried rice की बहुत ही लाजवाब, टेस्टी और रेस्टोरेंट स्टाइल की रेसिपी शेयर करूंगी, जो कि बहुत टेस्टी और मज़ेदार बनता है, जबकि रेस्टोरेंट्स में तो ये बहुत महंगा मिलता है। लेकिन आपने वीडियो देखनी है पूरी, तो आइए चलकर शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने हाफ़ के जी चिकन ले लेना है और इसमें शामिल करेंगे हम दो टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर के। कॉर्नफ्लोर इसका मेन इंग्रेडिएंट है, तो आपने इसको स्किप नहीं करना है। वन टीस्पून हम इसमें चिली फ्लेक्स शामिल करेंगे, वन टीस्पून ब्लैक पेपर शामिल करेंगे। चिली फ्लेक्स ऑप्शनल है, अगर आप ना डालना चाहें और ज़्यादा स्पाइसी ना खाना चाहें तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। वन टीस्पून हम इसमें सॉल्ट शामिल करेंगे। इसी तरह वन टीस्पून हम इसमें जिंजर और गार्लिक पेस्ट शामिल करेंगे। वन टीस्पून वाइट पेपर। इसके अलावा आप सॉसेस की बारी आ गई है। सॉसेस में हम इसमें शामिल करेंगे one tablespoon soya sauce, one tablespoon chilli sauce और वन टेबल स्पून हम इसमें विनेगर यानी सिरका ऐड कर लेंगे। अब हमने इन तमाम मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और इसको 30 मिनट्स के लिए रेस्ट दे देंगे। चिकन को थोड़ी देर रख देने की वजह से तमाम मसाले इसमें बहुत अच्छी तरह से एब्जॉर्ब हो जाएंगे। अब हम मीडियम फ्लेम पे एक एक करके अपनी चिकन की बोटी इसमें डालेंगे, क्योंकि कॉर्नफ्लोर की वजह से अगर हम इकट्ठा डालेंगे तो ये आपस में जुड़ भी सकती हैं। और हमने इसको गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है और इसको क्रिस्पी क्रिस्पी हम फ्राई करके डिश आउट कर लेंगे। अब हमने इसकी ग्रेवी कैसे तैयार करनी है, हमने ग्रेवी तैयार करनी है। वन टेबल स्पून हम इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट शामिल करके इसको दो मिनट तक फ्राई कर लेंगे। प्याज हमने क्यूब्स की शेप में काट ली थी, ज़रा बड़े साइज़ की और बड़े साइज़ ही की शिमला मिर्च क्यूब्स की शेप में हमने काट के रखी हुई थी, उसको इसमें फ्राई कर लेंगे। प्याज और शिमला मिर्च की फ्राइंग के बाद हमने दो टेबल स्पून इसमें सिरका शामिल करना है, दो टेबल स्पून सोया सॉस और दो ही टेबल स्पून हम इसमें चिली सॉस का शामिल करेंगे और वन कप हम इसमें टोमेटो केचप का शामिल करके इनको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। इसके अलावा इसमें बहुत इंपॉर्टेंट जो चीज़ शामिल होती है वो है चीनी। चीनी से इसका फ्लेवर जो है वो इन्हेंस होता है। ये तमाम सॉसेस जो हमने इसमें शामिल किए हैं ये सब के सब खट्टे होते हैं, तो चीनी इन सब के फ्लेवर को बैलेंस कर देती है। और चीनी शामिल करके हम इसमें शामिल करेंगे वन टीस्पून नमक और वन टीस्पून पिसी हुई लाल मिर्च, वन टीस्पून ब्लैक पेपर। पिसी हुई लाल मिर्च भी ऑप्शनल है, आप ना डालना चाहें तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। वन कप हमने इसमें चिकन की यखनी शामिल करने के बाद अपनी फ्राई की हुई चिकन इसमें शामिल कर देनी है। चिकन शामिल करने के बाद हम दो टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर थोड़े से पानी में मिक्स करने के बाद इसको ग्रेवी में शामिल करेंगे। कॉर्नफ्लोर मिक्स करने से आपकी ग्रेवी जो है वो ना बहुत थिक रहेगी और ना ही बहुत पतली हो जाएगी, बल्कि बहुत अच्छी और दरमियानी सी आपकी ग्रेवी रेडी हो जाएगी। दो मिनट आपने कॉर्नफ्लोर को शामिल करने के बाद अपनी ग्रेवी को अच्छी तरह से पका लेना है और उसके ऊपर ग्रीन अनियन स्प्रिंकल करके इसको दम लगा देना है। और जनाब ज़बरदस्त मंचूरियन रेडी करने के बाद अब बारी है fried rice को रेडी करने की। तो सबसे पहले हमने लिया है वन फोर्थ कप ऑयल। इसमें one tablespoon ginger garlic paste को अच्छी तरह मिक्स करने के बाद हमने आधा कप इसमें चकोर कटी हुई गाजर, वन फोर्थ कप शिमला मिर्च चकोर कटी हुई, वन फोर्थ कप मटर और वन कप हमने इसमें बंद गोभी का शामिल कर लिया है। और इन सारी सब्जियों को हम अच्छी तरह से फ्राई करने के बाद थोड़ा सा जो साइड पे ऑयल निकला है उसमें हम एक अंडा डालकर इसको भी अच्छी तरह से इसमें फ्राई कर लेंगे और फिर अच्छी तरह से हम अंडे और वेजिटेबल को आपस में मिक्स कर देंगे।
वेजिटेबल तो मिक्स हो रही हैं, लेकिन इसके साथ ही आप कमेंट्स में ये ज़रूर बताएं कि आप कौन से मुल्क और कौन से शहर से मेरा चैनल देख रहे हैं, और आपके छोटे से कमेंट से भी हमारी बहुत हौसला अफजाई हो जाती है। सबसे पहले हमने शामिल करना है तीन टेबल स्पून सोया सॉस, तीन टेबल स्पून सिरका और दो टेबल स्पून चिली सॉस शामिल करना है। इसके बाद हम वन टेबल स्पून ब्लैक पेपर शामिल करेंगे, वन टेबल स्पून नमक शामिल करेंगे, वन टीस्पून चिली फ्लेक्स शामिल करेंगे, लेकिन आप इसको अगर चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। वेजिटेबल हमारी माशाल्लाह से रेडी हो चुकी है। अब हम इसको चावलों के साथ दम लगाएंगे। ढाई कप चावल हमने पहले से बॉईल करके रखे हुए थे, इनको हम वेजिटेबल के साथ अच्छा सा दम लगा देंगे। पाँच मिनट के बाद हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट करना ना भूलिएगा। और आप देख सकते हैं कि हमने कितनी ज़बरदस्त chicken Manchurian with egg fried rice ready कर लिया है। आप भी इसे बहुत आसानी के साथ घर में मिनटों में रेडी कर सकते हैं। आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।